नमस्कार, स्वागत है आपका। मेरा नाम है विपिन विभाग। उत्तर प्रदेश विधानसभा के बजट सत्र के पहले दिन शुक्रवार को राज्यपाल के अभिभाषण से पहले विधान भवन परिसर में समाजवादी पार्टी के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। समाजवादी पार्टी की प्रदेश इकाई के अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल के नेतृत्व में पार्टी के विधायकों ने विधान भवन में चौधरी चरण सिंह की प्रतिमा के पास नारेबाजी की। सपा विधायकों ने कानून व्यवस्था, महँगाई, बेरोजगारी, जाति आधारित गणना कराए जाने सहित कई मांगों को लेकर प्रदर्शन किया। पटेल ने पत्रकारों से बातचीत में कहा कि भारतीय जनता पार्टी सदन का कार्यकाल इतना कम करती है कि हम जनता की आवाज़ वहाँ नहीं उठा पाते, इसीलिए विधान भवन परिसर में चौधरी चरण सिंह की प्रतिमा के नीचे सरकार की गलत नीतियों के खिलाफ धरना दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि जो बजट सत्र आज शुरू होने जा रहा है, उसमें भी लोकतांत्रिक परंपराओं का पालन करते हुए, संसदीय मर्यादाओं का पालन करते हुए हम जनता की मांग को सदन में उठाएँगे। सपा नेता मनोज पांडे ने कहा है कि कानून व्यवस्था, महँगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार से जनता परेशान है। मुख्य विपक्षी दल होने के नाते हम जनता की आवाज़ उठा रहे हैं और आज धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। हमारी मांग है कि सरकार जनहित के विषय पर सदन में चर्चा कराए, जिसके बाद सपा विधायकों ने सदन में भी प्रदर्शन किया। इस आशय की जानकारी सपा के सोशल मीडिया अकाउंट पर भी दी गई। एक्स पर सपा ने लिखा कि उत्तर प्रदेश विधानसभा की बेल में समाजवादी पार्टी के विधायकों ने पीडीए के अधिकारों को हनन, महँगाई, बेरोजगारी, भर्तियों में आरक्षण की धांधली, बदहाल कानून व्यवस्था जैसे तमाम मुद्दों को लेकर भाजपा सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन। उधर सरकार पर गंभीर आरोप लगाते हुए सपा नेता अखिलेश यादव ने कहा है कि उत्तर प्रदेश में व्यापार करने में आसानी नहीं है, बल्कि अपराध करने में आसानी है। भाजपा की सरकार में ये वो प्रदेश बन गया है जिसमें न्याय के लिए लोगों को आत्महत्या करनी पड़ रही है। इस सरकार में भ्रष्टाचार के लिए जीरो टॉलरेंस ही जीरो हो गई है। उत्तर प्रदेश में ऐसी लूट कभी नहीं हुई। जो लोग जीरो टॉलरेंस का नारा देते थे वो कानून व्यवस्था में जीरो है। पीडीए के अधिकार को छीनने में नंबर एक है। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। नमस्कार।
रोज की ताज़ा खबरें सुनने के लिए सब्सक्राइब करें BHBC news channel. साथ ही रोज के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाएँ बेल आइकन। साथ ही हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कमेंट करके बताएँ और वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।